हिंदी फिल्म इंडस्ट्री जिसे आप बॉलीवुड के नाम से जानते हैं, वहां भी जातिवाद किस हद तक हावी है, इसका अनुभव अगर आपको करना है तो एक बार प्रोड्यूसर बनकर प्योर आंबेडकरवादी फिल्म बनाने की कोशिश करके देख लेना, आपको पता चल जाएगा। ये बात उस दलित व्यक्ति ने एक इंटरव्यू में कही है जो the battle of bhima Koregaon जैसी मूवी बनाने के लिए नए-नए प्रोड्यूसर बनकर मुंबई फिल्म इंडस्ट्री पहुंचे थे। अब एक बार फिर उन्होंने नया वीडियो जारी करके ये बताया है कि इस फिल्म को बनाने से किस तरह उन्हें रोका गया, किस तरह से बॉलीवुड में कुंडली मारकर बरसों से जमे बैठे बड़े-बड़े प्रोड्यूसरों ने जाने किस-किस तरह के अड़ंगे उनके ऊपर लगाए।
जिन्होंने ये कोशिश की कि ये फिल्म डिरेल हो जाए, ये प्रोजेक्ट ही डिरेल हो जाए, उनमें मतलब मैं नाम तो खैर किसी का नहीं लूँगा, लेने की ज़रूरत भी नहीं, लेकिन जब ये वीडियो आप लोग देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि किसकी बात मैं कर रहा हूँ। मतलब जिनके बड़े-बड़े नाम है इंडस्ट्री में, ऐसे लोगों ने कोशिश की है कि ये प्रोजेक्ट आए ही ना। जिनको अपना उल्लू सीधा करना था और ये प्रोजेक्ट भाड़ में जाए, आए ना आए, जो बहुत क्लोज भी थे ऐसे भी लोग थे जिन्होंने कोशिश करी कि ये प्रोजेक्ट आए ही ना। और ऐसा माहौल, अ, क्रिएट हुआ जिस माहौल में चक्रव्यूह कह सकते हैं आप, उस चक्रव्यूह से बाहर आने की कोशिश मैं कर रहा था और फाइनली बाहर आया हूं।
आपको याद होगा जब झुंड फिल्म में दलित प्रोड्यूसर नागराज मंजुळे ने बाबा साहब की जयंती का एक सीन दिखा दिया तो फिल्म इंडस्ट्री की जो ब्राह्मण लॉबी है उसको कैसे सांप सूंघ गया था। अमिताभ बच्चन जैसे कलाकार की मुख्य भूमिका वाली फिल्म जिसका निर्देशन मराठी व्यक्ति ने किया था, उसकी तारीफ तो छोड़िए, उस पर एक शब्द भी नहीं बोलना चाहते थे ये लोग। एक तरह से उन्होंने बायकॉट ही कर दिया था। दरअसल बॉलीवुड ने अब तक अगर कहीं पर भी दलित दिखाया है तो उन किरदारों को हमेशा बेबस बेचारा ही दिखाया है, जिसका कोई उद्धार करता अगर कोई होगा तो वो सवर्ण सरनेम वाला ही होगा। किरदार जो है वो सवर्ण सरनेम वाला ही करेगा और वो तालियां भी बटोरेगा। हिंदी और बंगला नया सिनेमा में जहां कहीं भी कमजोर तबके के लोग दिखाए गए, वहां उनका उद्धारक या तारण करता कोई उच्च वर्णीय व्यक्ति जरूर होता है। उन्नीस सौ उनसठ में बनी सुजाता में अछूत लड़की का उद्धार एक ब्राह्मण कुलीन पुरुष करता है। यह सिलसिला कई फिल्मों में दोहराया गया है। लगान फिल्म में भी कचरा की प्रतिभा को पहचान कर जो पहचान है वो भुवन ही करता है और उसे टीम में जगह देता है। हाल ही में बनी फिल्म आर्टिकल 15 में भी एक ब्राह्मण पुलिस अफसर ही न्याय करता है। यानी कि जो पीड़ित है उनके करने के लिए कुछ खास नहीं होता है, इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी भीमा कोरेगांव जैसी सच्ची घटना पर फिल्म बना ले, जिसमें सिद्धनाग जैसे दलित किरदार को न्याय करते हुए दिखाया जा सके और जीतते हुए तालियां बटोरते हुए दिखाया जाए, और वो भी एक दलित प्रोड्यूसर डायरेक्टर द्वारा। इसलिए इस फिल्म के निर्माण के समय कुछ ऐसे मनुवादी लोग इसमें घुसा दिए गए जो अंदर पैठ बनाकर कहीं कॉस्ट्यूम प्रोडक्शन मैनेजर तो कहीं पर असिस्टेंट बनकर नए नए दलित प्रोड्यूसर का सारा बजट निपटा गए और शूटिंग का भी सत्यानाश कर दिया। बम्बैया फिल्म इंडस्ट्री में ये शिकायतें तो हमेशा से रही हैं कि वहाँ किसी भी नए प्रोड्यूसर को पैर जमाने नहीं दिया जाता। अगर किसी ने जोश जोश में पैसे के बदौलत हिम्मत कर भी ली तो वहां पहले से मौजूद जो घात लगाए लोग, आर्टिस्ट, सप्लायर से लेके सेट, प्रॉप, टेक्नीशियन आदि सब मिलकर अनाप शनाप बिलों से उस नए नए प्रोड्यूसर की जेब पूरी तरह से खाली कर देते हैं। यही अनुभव पहली दलित महिला उद्योगपति कल्पना सरोज के भी रहे हैं, जब उन्होंने खैरलांजी हत्याकांड पर फिल्म बनाई थी और उसे उस वक्त लोगों ने रिलीज नहीं होने दिया था। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में अब भी सवर्ण मानसिकता का ही दबदबा है और शायद इसीलिए नए नए फिल्म प्रोड्यूसर बने रमेश थेटे भी इस गिरोह की चपेट में आ गए। हाल ही में जारी उनके वीडियो में कही गई बातों से इस बात का संकेत मिलता है कि जैसे वो इशारों इशारों में अपनी पीड़ा बताने की कोशिश कर रहे हैं।
मतलब मैं नाम तो खैर किसी का नहीं लूँगा, लेने की ज़रूरत भी नहीं, लेकिन जब ये वीडियो आप लोग देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि किसकी बात मैं कर रहा हूँ।
और शायद यही कारण है कि घिसी पिटी मानसिकता वाली कहानियों और माहौल के कारण हिंदी फिल्में अब उतना भी कारोबार नहीं कर पा रही हैं जितनी कि साउथ की वो फिल्में जिन्हें हिंदी में डब कर दिया जाता है। हालांकि कभी वहां भी एक अभिनेत्री पी के रोजी को सिर्फ इसलिए प्रताड़ना झेलनी पड़ी थी क्योंकि उसने पिछड़े समाज के होते हुए भी फिल्म में मुख्य भूमिका कर ली थी। लेकिन अब साउथ का सिनेमा बदल गया है। तमिल नया सिनेमा की तो चूंकि हीरो ही या हीरोइन के किरदार ही दलित या आदिवासी या पिछड़े हैं तो सारा कुछ उन्हें ही करते हुए दिखाया जाता है।
श्याम सिंह रॉय।
आपको मूवी वो याद है ना, मंदिरों में देवदासी प्रथा के नाम पर होने वाले यौन शोषण के खिलाफ वो बनी फिल्म जिसमें साई पल्लवी थी, सुपरस्टार नानी यानी कि नवीन बाबू लीड रोल में थे।
तमिलनाडु सामाजिक आंदोलनों की भूमि है, जिसमें केंद्र में जाति का ये पहलू है। ये आंदोलन आज़ादी से आधा दशक पहले का है और पेरियार के रंगमंच पर आने से पहले वहां वंचित जातियों और महिलाओं के लिए आरक्षण लागू हो चुका था। जब कोई विचार समाज में गहराई तक धंसा हो तो फिल्मकार उस कथानक में शामिल करने से घबराते नहीं हैं। जाति विरोधी फिल्मों की नई लहर आने से पहले भी तमिल फिल्मों में हीरो आमतौर पर गैर ब्राह्मण ही हुआ करते थे। जाति विरोधी फिल्में बनाना तमिलनाडु में बड़ा मुश्किल नहीं है। मद्रास प्रेसिडेंसी में चूंकि आरक्षण सबसे पहले लागू हुआ था, इसलिए obc और दलित मध्यम वर्ग यहाँ बाकी राज्यों से ज़्यादा है और ये वर्ग इतना बड़ा है कि इनके मुद्दे पर बनने वाली फिल्मों को दर्शकों की कमी कभी नहीं होती। माहौल भी सेफ है, लिहाजा हिंदी पट्टी के भी दलित फिल्म मेकर्स को अब साउथ फिल्म इंडस्ट्री का रुख करना चाहिए ताकि सुरक्षित वातावरण मिल सके, तय बजट और तय सीमा में फिल्म पूरी हो सके। आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं आप ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में, और कोशिश कीजिए कि इसको भी फॉरवर्ड किया करें, क्योंकि YouTube तो हमारे वीडियो को फॉरवर्ड करता नहीं है और न ही नोटिफिकेशन लोगों तक पहुंचाता है, इसलिए ये मेहनत अब हम आपको ही मिलकर करनी पड़ेगी। Thank you.